हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 1.2 का Question number 4। तो Question number 4 क्या कहता है, fill in the blanks to make the following statements true. यहाँ पे ये हमारे ब्लैंक्स दे रखे हैं, इनको हमें फिल करना है ताकि ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू हो जाए। स्टेटमेंट क्या है, यहाँ पे ये इक्वल वाला साइन लगा है तो इधर जो है और इधर जो है वो सेम हो जाए। तो यहाँ पे फर्स्ट वाले पार्ट से स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, -5 प्लस माइनस का 8 is equals to minus का 8 प्लस ये हमारा ब्लैंक स्पेस दे रखा है। अब एक चीज़ देखो, यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है, कम्यूटेटिव की प्रॉपर्टी। यानी अगर हम किसी भी इंटीजर को, जिस तरह से हम मान लेते हैं ए और बी, चाहे हम ए प्लस बी लिखें चाहे हम बी प्लस ए लिखें, किसी भी इंटीजर ए बी के लिए ये आंसर जो है वो सेम आएगा। तो यहाँ पे ये -8 है, इसको हमने इधर लिख लिया पहले -8, तो ये -5 कहाँ जाएगा, यहाँ पे जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। सेकेंड वाला पार्ट क्या कहता है, -53 plus dash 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 is equals to -53। अब यहाँ पे ये -53 लिखा है, इसमें हम क्या ऐड करें कि आंसर हमारा -53 ही आ जाए। अब एक चीज़ देखो, -53 में अगर हम कोई पॉजिटिव इंटीजर ऐड कर रहे हैं, चाहे छोटा लें चाहे बड़ा लें, तो आंसर हमारा -53 नहीं आएगा। निगेटिव इंटीजर ले रहे हैं तब भी -53 नहीं आएगा। तो -53 कब आएगा, जब हम इसमें ज़ीरो ऐड करेंगे, क्योंकि ज़ीरो में कुछ भी ऐड करें कुछ भी सब्सट्रैक्ट करें हमारा आंसर जो है वो बदलता नहीं है। अब आते हैं हम थर्ड वाले पार्ट पे। तो थर्ड वाला पार्ट क्या कहता है, 17 plus dash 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 is equals to 0। 17 में हम क्या ऐड करें कि हमें आंसर 0 मिल जाए। अब किसी भी नंबर में अगर हम उसी के निगेटिव इंटीजर को ऐड कर देते हैं तो हमारा आंसर क्या आ जाता है, 0 आ जाता है। तो यहाँ पे ये 17 है, 17 में अगर हम माइनस का 17 ऐड करते हैं तो आंसर हमारा 0 आ जाएगा। अब आते हैं हम फोर्थ वाले पार्ट पे। तो फोर्थ वाला पार्ट क्या कहता है, 13 प्लस -12 प्लस, यहाँ पे पहले तो ये इंटीजर के ऊपर ब्रैकेट लगा है, फिर ये बाहर से बड़ा ब्रैकेट लगा है, प्लस यहाँ पे ये dash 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 is equals to 13 plus minus का 12 प्लस माइनस का 7, फिर ये ब्रैकेट लगा है। यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी इस्तेमाल की गई है, एसोसिएटिविटी। तो यहाँ पे एसोसिएटिविटी क्या होती है, a plus b plus c। जब भी हम तीन इंटीजर्स को ऐड करते हैं तो पहले हम दो इंटीजर को ऐड करते हैं, उसके बाद में उसमें हम थर्ड इंटीजर को ऐड करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम पहले ए और बी को ऐड करें, ठीक है, और या फिर हम पहले बी और सी को ऐड करें, तो हमारा आंसर जो है वो सेम ही आएगा। तो अब यहाँ पे इससे अगर हम इसको कंपेयर करें तो यहाँ पे ये 13 है, ये 13 है, ये -12 है, ये -12 है, तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस का 7, तो ये आएगा माइनस 7। अब आते हैं हम लास्ट वाले पार्ट पे। तो लास्ट वाला पार्ट क्या दे रखा है, फिफ्थ वाला, -4 प्लस ब्रैकेट लगा है 15 प्लस -3 ब्रैकेट बंद। यहाँ पे भी हमारी एसोसिएटिविटी इस्तेमाल हो रही है। देखो यहाँ पे ये क्या है, इस तरह से इस्तेमाल किया गया है, a plus b plus c is equals to a plus b plus c। तो यहाँ पे b plus सी को पहले ऐड किया गया उसमें a को, और इधर a plus B को पहले ऐड किया गया उसमें c को, लेकिन आंसर हमारा इक्वल आएगा। तो यहाँ पे ये -4 है, ये 15 है, ये -3 है। -4 -4 हो गया, 15 15 हो गया, तो -3 बचा, -3 को यहाँ लिख देंगे, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। वीडियो के रिगार्डिंग अगर कोई एरर है या फिर कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।